साथियो सबसे पहले गुड मॉर्निंग अभार अभिनंदन जोहार और सलाम अलेकुम और हमारे पुरी दादा को इस्पेसल दुर्गापुजा की हार्दिक बधाई और विटिया को भी और हमारे मंच पर आज मिश्टर जारखन जुड़ चुके हैं आपका कोई साइड है क्या पर है मिश्टर जारखन में इनका बहुत सुंदर लुक आएगा चेहरा आएगा एक जानना पहचाना चेहरा जो आप देख रहे हैं हमारे इस मंच पर और पोरी दादा सुबह से हमें फोन कर रहे थे और बिटिया कि मुबारक अंकल जितना जल्दी हो सके मुबारक अंकल आ एक कोब्रा गिरा हुआ है और हमें आज एक सांदार रेस्क्यू ऑप्रेशन करना है तो हम पहले से ही जुगाड बना चुके हैं कि किस तरह साप को हमको निकालना है तो वीडियो का आखरी तक बने रहे हैं बिटिया निकाल दे तो निकाल दे तो चलिए बेटी बचाईए और बेटी पढ़ाई है और बिटिया लोगों से हिजाजत लेना पड़ेगा देखिए किस तरह यह सांफ हम लोग रेस्क्यू करते हैं यह स्नेक है कोब्रा कोब्रा एक जानलेवा सांफ है देखिए डर के आगे जीत है और यह संदार रेस्क्यू आप्रेशन कोब्रा कोब्रा एक जानलेवा सांफ होता है कि इधर आजीए कैमरा लेकि उधर चले जाईए शरीयत जीए यह काफी धरा हुआ है और बंगला में हम लोग इसे गोखुरो इंग्लीस में स्पैक्टिकल कोब्रा और सांट्रिक नेम नाजा नाजा और हमारा खास्तर के हिंदी में नाग हिंदी में गेहवान देखिए अब इसका उग्रू रूप देखिए साथी वाँ देखिए उग्रू रूप कोब्रा का एक बुन्द जहर बीस से पचीस लोगों को मारने में सच्छम है आए ना इधर बैठिए न कोज औस विदा नहीं है देखिए बैट करके यह अगर काट ले तो पंचेत होस्पीटल माइथन बैठिए बैठिए माइथन होस्पीटल और थोड़ा हमारा मिश्टर जारखंड पर ध्यान दिजिएगा जो हमारे बगल में बैठे हुए हैं हमें गर्व है कि हमारे साथ हर दिन बीस से पचास हजार लोग जुड़ते हैं और आज हमारे साथ बिटिया जुड़ चुकी है इधर आए कोनों में यहां यहां तो हम तो लेज धर के रखे हैं और ब जब साथ ले तो एकदम सयम बरते हैं हर बड़ाना नहीं है और कोई दोस्ति यार को ले करके सिधे गवर्मेंट का होस्पिटल जाना है कहां जाना है सदर हस्पताल हर डिश्टिक में एक-एक सरकारी होस्पिटल है अगर आप हमसे पुछेगा तो साथ ले आधार काड़ द और उस डिश्टिक में सदर हस्पताल है और उस सदर हस्पताल में एबियस है जिसके माईधन से इंसान को बचाया जा सकता है आज भी ओजागुनी के चकर में बहुत सारे लोग मर जाते हैं यूद से हाथ जोड की अपील है कि मेरा नकल ना करें क्या ना करें नकल ना करें कौपी ना करें और नहीं तो सर गड़बडा जाईएगा यह जहारखंड स्टेट के अंतरगत वस्थित धनबाद जीला और धनबाद जीला के बगल में निर्शा विधान सभा और बच्पन म में हम इस घर में आया करते थे चुकि यहां वोल्डिंग वगरा का काम होता था और हमारे उत्पल दा सेमल दा का छोटे भाई है जरा पोरिदा को मंच पर दिखलाए जा पोरिदा इधर आईए ना यह हमारे बहुत कलोज्ड हैं और आज नौमी का दीन है लोग मॉर्निंग मॉर्निंग साइद पानी निकालने का करम में लोग ने देखा और दिमाग में पोजर्टिफ सोच को लाया कि हमें बचाना इसे परियावरन में बचे रहना बहुत ज्यादा जरूरी है यह पंचत डैम है साथियों पंचत डैम डीवी सी कालोनी का जगह है यहां से हम साप र भारत और हम गर्व से कहेंगे बंदे मातरम